आज हम बनाएंगे मूंग दाल बॉल जिसके लिए जो कप हमने मूंग दाल ली है और इसको हमने तीन घंटे के लिए बिगो कर पीछ लिया है ये एक गड़ी हरा धनिया जीरा पाउडर साबुच जीरा अद्रक कटी हुई हरी मिर्च हल्दी चिली फ्लैक्स नमक ये चाट मसाला काली मिर्च तलने के लिए तेल अब हम शुरू करते हैं सभी स्वाइस मिलाएंगे इसमें ये हरी मिर्च डालेंगे मिर्च अपने हिसाब से रखते हैं जितना खा सकते हैं अद्रक ये हमने कद्दू कश किया है एक चमच जीरा पाउडर ये एक चमच पेता हुआ जीरा भुना हुआ हरा धनिया एक गड़ी आधा चमच अल्दी पाउडर एक चोटा चमच मिर्च कुटी हुई नमक अपने स्वाद के नुसार चाट मसाला ये दो चोटी चमच डालेंगे एक चोटी चमच काली मिर्च अब इनको मिक्स करेंगे इतने हम ये थेल भी गरम होने के लिए रख देते हैं मिक्स तर चुके हैं मुंदाल बहुत ही रिच प्रोटीन का सौर्स होती है ये बच्चों के लिए बहुत फाइदेमन होती है और खाने में भी अच्छ लगता है अभी तैयार हो चुका है तेल गरम होगा तो हम इनको तल लेंगे तेल को चाह कर लेते हैं तेल हमारा गरम हो चुका है ये हमारा तेल गरम हो चुका है ये इसमें बबल सारे है और ये भी उपरा आगा है अब हम मुंदाल बॉल्स को फ्राइ कर लेते हैं इसी तरह से अब हम सभी बॉल्स डाल लगें इसको दाल को थड़ा मूटा मूटा पीचेंगें बहुत बारीग नहीं करेंगें थे डे बहुत अब़ा नहीं दो मूह करें रहिए घचल करेंगे रहिए बहुत बबल सक्षब कर अप्राइब जब बल्स टो धाने है बहुतिन को डिशे अप्राइब इनको गोल्डन होने तक हम फ्राइ करेंगे, गोल्डन सुने रहा होने तक, रिखाने में बहुत ही पोष्टिक और स्वाधिष्ट होती है, बच्चे इनको बहुत पसंद करते हैं, इसी तरह से सभी तयार कर लेंगे, इसी तयार हो चुकिए हैं इनको निकाल लेंगे, बागे भी सभी गोल्डन इसी तरह से तयार कर लेंगे, इको हम तयार हो चुकिए हैं, अब बागे भी सभी तयार कर लेंगे, यह मूंदाल बॉल्स तयार हो चुके हैं अगर आपको यह रैसीवी पसंद आए तो इसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें